बुद्धक्ष्णाम समर्पयामी फिरंड गर्वा समवर्थताक्रे भूत सिजाताः प्रत्विधाते माम कस्माई दीवाया हविका वेदें माद बुद्धक्ष्णाम समर्पयामी प्रात्ना बुर्खं नमस्करोवी वरहापीनम्नट वरवपो कल्णयो कल्णिकारं विप्रत्वासाकनक कपिसंपैजेंति इंचमालां रंद्रान वेड और अदर सुदयां पोड़ेंगो विवरंदे हे विरंडारंडं सबदरमणं प्राविचाचोगेति कीति नमिट्ट तेंप्रवपुसे तड़ि दंबरायां गुंजा वतन से परिपेच्छल संमुखाया वन्नस्रजे कवलवेत्र विशाल वेडो लक्ष्मिस्रिये म्रदूपते पसुपां ग्रिजाद्याहा अब सभी लोग खड़े होके आरती करेंगे आरती का दर्सन करेंगे ये थोड़ा पंका बंद कर दीजी आगे वाली विए थोड़ी देर के लिए ज्वाला मालिन ने नमा सरुबचार आर्थे कंदक्स्ते संपूत्यो चंद्रमा मने सोजातिक्च्छो हो सुर्जो अजायता स्रोत्रा द्वायुष्च प्रानस्या मुखा तकनिन जायता स्री भागवत भगवान की है आर्थे पापियों को पाप से बेतर देशे ये अमर ग्रंथ ये मुक्ति पंथ ये बंचम बेद निराना नवजोत जगाने वाला अमर गंते मुक्ति पंते ये पंचम बेद निराना नवजोत जगाने वाला हर नाम यही अर धाप यही अर ज्यान यही जग के मंगल की आर्थे पापियों को पाप से है तारते श्रीवागवत बगवाद की रे आर्थे पापियों को पाप से है तारते ये संद्गीत पावन पुनीत पापों को बिटाने वाला हर दर्श कराने वाला ये संद्गीत पावन पुनीत पापों को मिटाने वाला हर दर्श कराने वाला ये सुख करनी ये दुख करनी ये तुनारी स्रीमद सुरन की आर्थे पापियों को पाप से है तारते स्रीमद बगवाद की रे आर्थे पापियों को पाप से तारते ये मधर बोल मगपंद खोल सदमार्ग बताने वाला बिडड़ी को बनाने वाला ये मधर बोल मगपंद खोल सदमार्ग बताने वाला बिड़ी को बनाने वाला सियाम यही घनशाम यही तकर मेही है तोग की महिमां की आ रिती वापियों को पाप पसे है आ रτι से भाप बगादंप माथी है आ रिती पापियों को पाथ उसे है तार करपूर नारं करुणा मतारं संसार सारं मुझे रहारं सदाव संतं ज्यारं भभभवाली वे तम नमा कमेवा माता सपता कमेवा कमेवा अंधो चस्था कमेवा कमेवा वे त्या अंधो नम्दमेवा हरे रामा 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 रे हरे आरे श्रुष्णा, आरे श्रुष्णा, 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 संती रंतरिऩ्ह गुंसांति ही ब्रदवी संती रापह संती रोकतय हो संती पनस्पते हитесь रेष्वे Gr citrus नाम जियार्यवक निईक ही C भूर्भ संती ही सरेष्पिक सामा c रेठे हस्ते अच्छतNER पुष्पानिगर्टव्थ अंत 혼्त पुष्पाच्य धर्मानि पर्टमान्या शन्ना तेहना कम्हिमा सचँण्तर जत्र पूर्वेश साथ्याह संति देवाः हरहयों एक दंदाय विध्महे वक्टुंडाय धिमही तन्नो धंती प्रचोधायाद नंद नंद नाय विद्महे अत्मता नंद नाय धेमहे तन्ना स्री कृष्ण प्रचोदयाद देवंते कामकुल चंपके पाठ लाप जई पुन्ना गाजाते कर वेलिरसाल पुष्पे बिल्ण प्रवाल तुल से दल मंचरे भेस्त तौंपुज आम जगती सर मेप्रसीदा नाना सुगंदे वुस्पानी अथा का नोद्मावानिचा वुस्पान्जिलिर्मया दत्तो क्रिाड़ परमेश्वरा पुरान पुर्शोत्तमायन महा मंत्र वुस्पान्जिलिम्समरवयामी बुलबंदावन बाके विहारि लाल की स्रेमद भागवत महां पुनान की ब्यास नरण भगवान की जे सुगदेव जी महराज की जे परिच्छ जी महराज की जे गोरी संकर भगवान की जे गोपिनात भगवान की जे जे स्री रादे जे जे स्री रादे नमपारुबती पते हर हर महादे वसंपो मजस्त्विराज मान आचास्री विश्नु कांसास्तिन जी महराजि इस यक के प्रमुख्य जमान स्री रमेह जिरेaina में के विहारी जी की करपा सन्तों का आसिरवाद गुर्जनों की करपा पित्रों की करपा क्या जब होती है ऐसे सुब अनुस्ठान करने का सुबहुसर प्राप्त होता है आप लोग बड़भागी हैं भगवान की निज इस्थान में बैठ करके स्रीमद भागवत महापुरान की कथा स्रूण करने जा रहे हैं आज के जो महराजी का स्वागत करना चाहते हैं स्री राजेंद जी कृष्णा ग्रीन से हैं और विजय गुपता जी दिल्ली से जो है पिनो जिंदा जी दिल्ली से संजय अगरवाल अंबाला से ग्यान प्रकाष वंचन चंडिगर से जो है सब लोग मंच में आएंगे और महराजी का स्वागत करते हुए महराजी से आशिरवाद लेंगे कहते हैं कि जब परमात्मा की क्रपा संतों का आशिरवाद गुर्जनों की क्रपा पित्रों की क्रपा होती है ऐसे धार में कानुष्ठान करने का सुब अवसर मिलता है गो स्वामी तुलसी दाजी ने कहा मानस में कि गंगे सकले मुदे मंगले मूला सबे सुक करनी हरनी भावे सूला सबे सूक करनी हर नभावे सूला आप लोग जो है इस्रीमद भागयत की कता स्री मनदभागवत महापुरान की कता स्रून करने जा रहे हैं आप लोग बड़भागी हैं आपके पितर लोग वहां से जो है आप लोग को आशिरवाद ब्रदान करते त्रप्तंत यत्र पितरह और वहां उस्सो मनाते हैं कि हमारे पूत्र हमारे पूत्र वधू आकर के यहां स्रीव धाम ब्रिंदावन में कथा स्रमन कर रहे हैं इसलिए भगवान ने जहां पर किड़ा किया माखन खाया राज किया और गिर्राज धारण किया आप लोग बड़भागी हैं सब लोग कृपया सांती का परचे देते हुए स्रीमद भागत महापुरान की कथा किस्णवन करेंगे और जीवन को कृतार्थ करेंगे जैस्री कृष्णा जैस्री रादे जैस्री रादे जैस्री रादे जैस्री रादे जैस्री रादे श्री नमहा श्री बाल कुष्लाल चरनकमले भ्यो नमहा भग्र तुंड महा काया सूर्य कोटी समप्रभा निर्विघनम कुरू में देवा सर्वकारे सुसर्वदहा नारायनम नमस्करत्यम नरम्चे विनरोत्यमं देविं सरश्वतिं व्यासं ततो जे मुदी रहे देयम सदा परिपभवन पविष्ट दोहं तिर्थास्पदवन सिविरंचिनुतं सरण्यं ब्रत्याप्ति हम रनत्यपा गुरूर ब्रह्मा गुरूर विष्णुतं गुरूर देवो महेश्वरा गुरूर साचात प्रप्रह्मा तश्मेश्री गुर्वे नमा ब्रंदावन के व्रक्षी को मरमिन जाने को डाले डाले और पात पे श्री राधे राधे हो ब्रंदावन वेतिन सगन पुंजन श्यामाश्या बेहरत प्यारी राधी का स्विदू लाशा में सुझा जे राधे राधे गो बिन दे गो बिन दे राधे जे राधे राधे गो बिन दे गो बिन दे राधे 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 गोविंद गोविंद राधे गोविंद राधे, गोपाल राधे गोविंद राधे, गोविंद राधे, गोपाल राधे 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 गोविन्द गोविन्द राधे बेंद राधे शुटेते हैं। कोविंदे राधे गोपाले राधे कोविंदे राधे गोपाले राधे कोविंदे राधे गोपाले राधे कोविंदे राधे गोपाले राधे कोविंदे राधे गोविंदे राधे कोविंदे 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 राधे लादे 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 बड़ा सोभाग्य का दिन है आज श्रीमत भागवत कथा हम सभी को स्रवन करने को मिल रही है देखो भीया हर मनुस्य सोचता है मैं जीवन में कुछ करूँगा कुछ करूँगा कुछ करूँगा लेकिन ये कभी नहीं सोचता है कि मैं जीवन में मरूँगा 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 ये बात ये जीवन में मन में आ जाए तो पाप करम करे ही नहीं जाने में अन जाने में जीव से कितनी गलतिया होती है कितने पाप होते हैं उनका प्राश्चित करने के लिए केवल स्रीमद भागवत जी है भीया और कुछ नहीं है स्रीमद भागवत देखो स्री कहते हैं लक्षमी के लिए मनुष्य के पास में धन नहीं होगा ना ना तो पूजा पाठ कर सके ना भागवत कथा करा सके ना दानपुन्य कर सके बिना लक्षमी के कच्छू ना होए स्री साक्षत लक्षमी का सरूप है मद मद कहते हैं रस के लिए भाईया यह वो रस है जिसके लिए देवताभी तरसते हैं भागवत देखो भागवत में हर जीव के मन में एक भाव होना चाहिए भक्ती होनी चाहिए दूसरा अक्षर है गय जब भक्ती होगी भाव होगा तो ज्यान तो सुभाविक हो जाएगा बे बाणी में एक मधृता होनी चाहिए सभी को जैसरी किष्णा राधे राधे प्रेम से कहना पड़ेगा राधे राधे बे का मतलव बाणी और ते का मतलव त्याग मन में एक त्याग की भावना होनी चाहिए हमेशा दूसरों के भला सोचना चाहिए एक परोपकार की भावना होनी चाहिए ये हैं स्रीमत भाग बतन की भागे कहे से भागे खुल जान के गे के कहे से गुमान गिर जाते है की बैके कहे से बाणी सुद्ध होई जात और ते के कहे से भवसागर तर जाते हैं भवसागर से बाण होने की एक नोका है ना पिश्वो पत्या दिहे ते वे तां पत्रे बिन अगसाँ स्री कृष्णा ये वह यंद महा सच्चिदानंद सच्चिदानंद कौन है सत्चिद और आनंद सत्य सरूप कौन है बास्तम में ठाकुर जी ही सत्य है संसार तो सब जूटा ही जूटा है ठाकुर जी का जो नाम है न वो सत्य है ठाकुर जी की जो लीला है न वो सत्य है सत्यम परमधी मही सत्य तो बास्तम में संसार है सच्चिदानंद चित एक मन को जो सांती मिलती है न वो ठाकुर जी की नाम में मिले है देखो घर में सांस और बहु है खटपट हो जाती है जब सबसंग में जाते हैं तो बहुत सांती मिलती है मंदिर में जाते हैं तो सांती मिलती है मन को सांती का जो इस्थान है न वो किवल ठाकुर जी का नाम है सच्ची दानंद एक आनंद की अनुभूती जो होती है न वो बास्तम में ठाकुर के नाम में होती है और कहूं ना होए सच्ची दानंद रूपाया विश्वो पत्या दिहेत वे विश्व की कुत्पत्ती और पारण करने वाले मेरे गोविंदे तापत्रे विनासाए तीनो तापों में आधि दिविक, आधि भोतिक, आध्यात्मिक श्री कृष्णाईव यम्नुमा ऐसे गोविंद की चरणों में हम सब बारब बार पढाम करते हैं बोलो कृष्णिक नहिया लाले की जैवे बोले नेमी से सूत मासीनम अभिव्याद महामतिं कथा मरतर सरश्वादा पुषले सोने को ब्रभी देखो स्रीमत भागवत की कथा बीत रागी स्वामी सुगदेवजी के पश्चात नेमी सरण में अठासी हजार इसी बैठे हुए हैं आज प्रश्ण किया कि कल्यूग आने वाला है देखो भईया कल्यूग में मनुष्य नाना प्रकार के तरस्चत और तरस्चत होता है कल्यूग में जी बहुत असानत है इनका उद्धार कैसे होगा सोन का दिग्रिश्यों ने सूद जी से प्रश्ण किया कोई आप स्रल उपाय बताईए सूद जी बोले आप लोगों ने परम भागवत परम प्रेमाश्वत बहुत अच्छा प्रश्ण किया है आपको अम्रत से भी अधिक फल उपयोगी भक्ति ज्ञान और वेराग्य की में आपको कथा सुनाओं एक समय की बात है सुकदेव स्वामी राजा परच्छत को कथा सुना रहे थे तो उसी समय देवता अम्रत का कल्स लेकर वहाँ पर पहुँच गए सुधा कुम्भम गरहत वेता देवस्तं समागमन आप ये क्या कर रहे हो का कि मैं राजा परच्छत को कथा सुना रहे हो क्यों कि इनको स्राप लग चुका है इनको साथ दिन के बाद मिर्त्य हो जाएगी का कि एक काम करो हमारे पास में अम्रत का कल्स है इनको अम्रत का पान करा दो और कथा हमको सुना दो राजा प्रक्षित ने इंकार कर दिया देवताव न कहा कि दिखो कितना पागल है अरे अम्रत का पान करने के लिए अम्रत को पाने के लिए हमने कितना युद्ध करना पड़ा कितना संगर्स करना पड़ा तब जाकि हमको अम्रत का कलस मिला है और ये अम्रत के कलस को तर्शकार कर रहा है देवता ब्रहम लोग को पहुँच गए ब्रहमा जी को पूरा ब्रतान सुनाया उनको विश्मर्ती आई ओहो ये वही स्रीमत भागवत है जो स्रीमन नारा ने मुझे सुनाई थी भागवा आज नारा जी बहुत कुदास है क्यों हरी छेत्रे कुरू छेत्रे हरी द्वार गए कुरू छेत्र गए सेतु बंद गए रामिश्वर गए लेके मन को कहीं सांती नहीं मिली सभी संतों ने नारा जी का उदासी का कारण पूछा कि नारा जी तुम उदास क्यों हो क्या बात है का कि भागवा कहां कहूं मैं हरी द्वार गया लेकि मुझे कहीं सांती नहीं मिली हरी द्वार में क्या देखा एक आस्त्र में जगड़ा हो रहा है मैंने पूछा भाईया ये जगड़ा कहां पे हो रहा है तो एक सज्जन ने कहा कि मौनी बाबा के आस्त्र में जगड़ा हो रहा है अच्छा लेव माराज जिनका नाम है मौनी बाबा, उनकी कोटिया में जगड़ो है रहे, जो उसे हम मौन रहते हैं कुछ दूर गया तो छोटे-छोटे बालक खेल रहे हैं, मैंने का अगे भाई ये बालक कोन के हैं एक सज्जन ने कहा, ये ब्रहमचारी जी के बालक हैं, लेव महराज जिनका नाम है भ्रहमचारी जी, उनके एक दरजन बालक खेल रहे हैं, आगे गया ये धरमसाला किसकी है, गवशाला किसकी है, गाड़ी किसकी है, काकी त्यागी बाबा की है, लेव जिनका नाम है त्यागी बाबा, उनके महल अटारी बने हुए है ग्रिष्टियों के घर में गया तो ग्रिष्टि बड़े दुखी है भाई भाई का कहना नहीं मानता है पुत्र पिता का कहना नहीं मानता है शाल को भुद्धीद आयगा मालूम है घर में को कहनों माने तो कौन को माने साले को या फिर साली को देखो हमारे ब्रज में कहावत है कि दिवार को बिंगारे आरो और घर को बिंगारे हम कच्छु नाकेंगे यदि दिवार के अंदर छोटे-छोटे आले बना देंगे न तो दिवार की सोभाई समाप्त हो जाएगी शाल को पुति दायका अपने घर में अपनों से बड़ों का कोई सम्मान नहीं करता है ग्रस्ती बड़े दुखी हो रहे हैं लेके मैं जब घूमते घूमते स्रीरधाम ब्रणावन में आयो जमनाजी के किनारे ग्यान गुदडी में छेत्र में पहुँचो तो मैंने क्या देखा एक यूती बड़े दुखी मन से बैठी हुई है उसके पास में दो बालक है बूढ़े बालक वो सो रहे है मैंने कहा कि देवी तुम उदास क्यों हो कि महराजी कहा कहूं मेरे दोनों बालक ये बर्द अवस्ता में है और मैं युव अवस्ता में हूँ गूर जरे करनाट के देशे मैंने गुजरात में जन्म लिया करनाटक पहुँच गई मैं बुड़ी मेरे बच्चे बुड़े लेकि ब्रदनान में आई तो ब्रदनावन के प्रवाम से मैं तो जवान हो गई लेकि मेरे बच्चे बुड़े की बुड़े है महराजी कोई ऐसी करपा करो कि मेरे बच्चे युव अवस्ता में हो जाए नारजी ने गीता का पाठ सुनाया रामान का पाठ सुनाया स्री मदभागवत को सुनाया और जब स्री मदभागवत को सुनाया भहिया दोनों बालक युब आवस्ता में हो गए और भक्ती महरानी दोनों बालकों के साथ में निर्तिक कर रही है स्रीक्रिष्णे गोविंदे हरे पुरारी स्रीक्रिष्णे गोविंदे हरे पुरारी एनात नारायर वासु देवा हेनात नारायर वासु देवा स्रीक्रिष्णे गोविंदे हरे मुरादी स्रीक्रिष्णे गोविंदे हरे पुरारी स्रीक्रिष्णे गोविंदे हरे पुरारी स्रीक्रिष्णे गोविंदे हरे मुरारी एनात नारायर वासु देवा भक्ति महराणी ग्यान और वेराग्य के साथ निर्ति कर रही है जब नाराज जी जाने लगे तो भक्ति महराणी रिका की महराज रुको भोभो शादो छनम तिष्टा मुन्चिता मपीना सया दर्सन तब लोकश्य सर्वतहा गारं परं महराज जी अब रुकिये आज आपके दर्सन से अब को बहुत सांती मिली है देखो भीया जीवन में धन मिल जाएगा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है राजपाठ मिल जाएगा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है सुन्दर पत्नी मिल जाएगी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है हाथी घोड़ा सब कुछ मिल जाएंगे लेकि भाया संत का संग और सपसंग यह बड़े भागी से मिल दे हैं भे महराज आज आपकी दरसन से मैं बहुत प्रशन हूँ मेरे बच्चे युव आवस्तान हो गए आप मों छोड़के मत जाएए जब नारज जी जाने लगे भक्ति माराणी ने का कि प्रव एक बात बताओ तो मों छोड़के चले जाओगी तो मैं कौन के साहरे रहूँगी अरे मों आपके दरसन से बहुत सांती मिलिये नारज जी ने का कि देखो देवी मैं तो जा रहे हूँ तो फिर मैं कहां जाओँगी जहां भगवान की कता हो भगवान का कीर्तन हो आपने देखा होगा जो भगवान की कता होती है कीर्तन होता है ना रोम रोम खड़ा हो जाता है रोम टे खड़े हो जाते हैं ये एक भाव है समझ लिना भक्ती महरानी आपके हिर्दे में आके बिराजमान हो चुकी है तो भक्तों के हिर्दे में रहना भक्ती महरानी ने आज ब्रन्दावन की लीला को गुनगान की नो है कि ब्रंदावनम सैयोगा कि पुरस्तम तरणीनवा कि धन्यम ब्रंदावनम तेना कि भक्ते नत्यति यत्रचा धन्य है ये ब्रंदावन जिस भूमी में आप बैठे हुए है कथा स्रवन कर रहे है हमारी रमेश गुपताजी इनका इतना सुन्दर भाव हमारी माताश्री इनका इतना सुन्दर भाव देखो माताशी का इतना सुन्दर भाव था सोले साल पहले मैंने इनके यहाँ पे दिल्ली में कथा करी तो माताशी हमीशा कहो करी शास्त्री जी हमको ब्रिन्दावन बुला लेओ ब्रिन्दावन बुला लेओ आसी चार पांच वर्ष पूर ब्रिन्दावन में आई उनकी बहुत इक्षा थी कि मैं ब्रिन्दावन बास करूँ कृष्टना ग्रीन में रहे के उन्होंने सब के दिल को जीता अपने मुक्षे बहुत सुन्दर भजन गयो करी है हर भक्त के मन में इक्षा होई करे है इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले एक आदसी का दिन एक आदसी के दिन अपने प्राणों को त्यागा जमनाजी में बास किया देखो भहिया ये ब्रिन्दावन है चारो धामों से निराला बर्जधाम देवताभी तरसो करे है हमारी भगवान ने जितने अवतार लिये है ब्रिज के अंदर ही अवतार लियने है तो ब्रिन्दावन से योगा अब ब्रिन्दावन के प्रभाव से भक्ती महरणी भी अनिर्तिक कर रही है और ब्रिन्दावन की लीला को गुनगान कर रही है ब्रंधावन की ब्रेक्ष को मरमिन जाने को ब्रंधावन की ब्रेक्ष को मरमिन जाने को डाली डाली और पात पात पे रादे रादे हो डाली डाली और पात पात पे रादे हो डाली और पात पात पे रादे हो डाली डाली और पात पात पे रादे हो प्रंदावन के स्री महारानी मुक्ति यहां पर भर रही पानी मुक्ति यहां पर भर रही पानी तेरे द्वारे खड़े हैं चारो धाम तेरे द्वारे खड़े हैं चारो धाम के सोरी तेरे चरे नग्रमें पुमेतो आई प्लावन धाम के सोरी तेरे चरे नग्रमें आई दुन्ना बर्दाव के सोरी तेरे चरे नग्रमें प्लू पांकी पिहारी नानी की प्रण्दावन की लतापतले में प्रण्दावन की लतापतन में लतापता और वानी धिवन में लतापता और वानी धिवन में तेरे चरे नग्रमें प्रण्दावन की लतापता और वानी की लतापतावन एक समय की बात है जो प्रण्दावन में आवे है उसकी मुक्ती हो जाए लेकिन मेरी मुक्ती कैसो होगी पड़ी रो हो या प्रज रज में तो सहज मुक्ती हो जाए अब तो मुक्ती मारीन ने कहा अब तो मुक्त ठीकानों मिल गयाओ आभे तो आस यही मेरे मने में आभे तो आस यही मेरे मने में ऊपल बनू में स्री चरणों में में धोले बन्दों मैं स्रे चर्ण में मेरो हो जाए बेढा पार मेरो हो जाए बेढा पार कि सोरी तेरे चर्ण में में धोले बन्दों कि सोरी तेरे चर्ण में अज भक्ती मारानी ने ब्रंदावन की लीला को गुनगान की नो देखो भीया इस कल्यूग में इतने अबगुने हैं आपको गिनाने बैठेने तो गिना नहीं सकते लेकिन एक गुन बहुत अच्छा है कि कले दोसिन धे राजन अस्ति एक महान गुना कीरतना देव कृष्ण स्षे मुक्त संगम परंब्रजे ठाकुर जी का कीरतन ये सबसे बड़ा गुन है गोश्वामी बाबा ने भी रामशत्र मानश में लिखा है कल्यूग केवल नाम अधारा सुमिर सुमिर नर उत्र ही पारा कल्यूग केवल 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 सब्द बहुत अच्छा है केवल एक नाम का सहरा है कोई दूसरा सहरा नहीं है इसलिए हर मनुश्य को एक नाम का सहरा लेना चाहिए ठागुट जी का नाम ही लेना चाहिए यह एक जीवन की नोगा को पार करने वाला है केवल नाम का अधार है एक समय की बात है सत्कर्म सूच को नूनम सत्कर्म करना चाहिए बिन सत्संग विवेग ना होई राम करपा बिन सुलह नस होई बिन सत्संग के कोई विवेग नहीं होता है कोई ज्यान नहीं होता है इसलिए हर मनुश्य को सत्संग करना चाहिए सदा सेब्या सदा सेब्या स्रीमद भागवती कथा यस्चे सरण मात्रेणा हरिश्चित्म समासरेद हमेशा ठाकुर्जी का चिंतन करना चाहिए ठाकुर्जी की कथा सुननी चाहिए यही एक कल्यान कारी है देखो भीया ये मानवा पाप प्रक्रतस्तु सरवदा सदा दुराचार बिमागा क्रोधागरी दगदा कुटिलस्चे कामना सबता है जग्गे निकलो पुनन्तिते कोई कितना कुटिल क्यों ना हो कामी क्यों ना हो दुराचारी क्यों ना हो पापी क्यों ना हो संकल्प लेकर एक ब्रभागवत कथा को सुने तो उसके पापों का प्राश्चित हो जाता है प्रभू एक बात बताओ कि भगवान की कथा सुनने से किसी का उद्धार हो गया है क्या अच्छा उद्धार हो गया तो बता दीजिए एक ब्रहमन है जिनका नाम है आत्म देव बड़े बेदग्य ब्रहमन है करम कांडी है ठाकुड़ जी का नाम लियो करें है तरकाल संध्या करने वाले ब्रहमन उनकी एक धरम पत्नी है जिनका नाम है धुन्दुली साधी को बहुत दिन है गए लिकिन घर में कोई संतान नहीं है देखो भीया जिस घर में संतान नहीं होती है न वो घर सुनो सुनो लगो करे आज आत्म दे इब्रहमन बहुत उदास है धिग जीवितम प्रजाहीनम धिग रहम जब प्रजा बिना धिग धनम चान पत्यस से धिग कुलम संतिती बिना धिकार है उस जीवन के लिए जिस घर में धन नहीं हो धिकार है उस जीवन के लिए जिस घर में संतान नहीं हो सुना सुना लगता है घर में धरम पत्नी है अब वो कहनों ना माने आत्म दे ब्राह्मन ने कहा कि देवी एक काम करो आज एक आज़ी को दिन है चलो आज हम प्रत रहेंगे का कि वो भूकों ना रह जाए देवी आज गंगा देशेरा को दिन है गंगा जी में इश्णान करनी को बड़ो महत हो करे है चलो आज हर द्वार चलें इश्णान करवे की काजे का कि मैं ना जाओ तुम ही चले जाओ एक तो घर में संतान ना आए और दूसरी जो पत्नी कहनों ना माने महराज अब पंड़ जी ने सोची करू तो करू कहा अपने प्राणों की आहूती दे दू पंड़ जी पहुँच गए नदी के किनारे अपने प्राणों की आहूती देने लगे उसी समय एक संत भगवान आ गए संत ने देखा कि ओहो ये ब्राहमन अपने बली को चणा रहा है प्राणों को त्याग रहा है तो संत ने खा कि अरे रुको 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 तुम क्या कर रहे हो महराजी कहा कहूं मैं प्राणों को त्यागनी क्यों आयो हूँ मेरे घर में कोई संतान नहीं है संत्र का कि ब्राह्मन तुमारे घर में एक जनम क्या तुमारे तो साथ जनम तक संतान का कोई योग नहीं है इतना ब्राह्मन ने सुना तो का कि ठीक है महराई कोई बात नहीं है मैं आपके सामने अपनी प्राणों की आहुती लगा दूँ ध्यान देना जो पाप करता है न वो पापी होता है जो आखों से देखता है न वो भी उतना बड़ा पापी होता है जो पापी करने वाला है संत भगवान ने सोचा मेरे नेत्रों के सामने इसने अपनी आहूती लगा दी प्राणों को त्याग दिया तो इसका दोस किसको लगेगा मुझे लगेगा तो संत भगवान ने क्या किया एक फल लिया और ब्रामन को दे दिया ब्रामन इस फल को लिजिए अपनी पत्नी को खिला देना और समय आने पर तुमारी पत्नी के सुन्दर बालक होगा अब तो ब्राह्मन की खुशी के को ठीकाना नहीं रहा अब फल को लेके भागा भागा गया मारा है पत्नी के पास में पत्नी कौन? धुंदली लेओ जी लेओ देवी कि संत भगवान ने फल दिया है इसको तुम खा ले और तुमारे संत अन हो जाएगी अब तो धुंदली ने कहा कि ठीक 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 जाओ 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 मैं खा लूँगी धुंदली अस फल को लेके बैठी है मन ही मन xico лон देई इस फल को मैंने खा लिए तो मैं गरवति हो जाओंगी, और गरवति हो जाओंगी न, कई ऐसो ना होए, जब मेरे बच्चे का जनम होगा न, तो नंद आयोकर रहे, नंद को बुलाएं न, मोज तो पतों भी ना हरेगी, जब मेरे बच्चा होएगो, ऐसो ना हो, कि ननत जो है ना घर के समान को बांद के ले के चली जाए देखो जिसके मन में बुरे बुरे बिचार आयो करे है ना उसी का नाम है धुंदली धुम धुम करो तुछे धुंदली जो अपने बात की पुष्टी करे जो मैं कहरी हूं न वो सत्ते है और जो अड़ोसी पड़ोसी सासनंद कहरी है सब बेकार है दुम्दली ने सोचा है भगवान कहीं ऐसो ना होए मैंने फल को खा लिया मैं तो गर्वती हो जाऊंगी सुकदेश स्वामी अपनी मैया के पेट में बारे वरस तक बैठे रहे कि मेरो छोरा मेरे पेट में बारे साल तक बैठो रहेगो मैं तो बैसी मल जाऊंगी मैं इस फल को नहीं खाऊंगी दुम्दली ने सोचा कि ऐसो ना होए मेरे गाम में आग लग जाए जो मेरे गाम में आग लग जाएगी ने सब तो भाग जाएगी मोब तो भगो भी ना जाएगो ऐसा सोच ही रही थी अब सामने से दूंदली की एक बेहन है जिसका नाम है रूंदली दूंदली ने कहा कि बेहन कहा बात है तो मुदास क्यों हो क्या बात है अरी बेहन कहा कहूँ तेरी जीजा जी या फलकू लेके आएं अकि फलकू खाले तेरी संतान है जाएगी लेकि मैं ना खाऊँ तो रुंदली ने कहा कि बेहन एक काम करो तो अपने पेट में कपड़ा बांद लेो और कपड़ा बांद के घर में बैठ जाओ और सबसे कह दो कि मैं गरबती हूँ मेरे बालक होने वाला है मैं अपने बालक को आपको दे दूंगी दुंदली ने कहा कि बात तो सही है देखो भीया एक बस में एक सीट के उपर दो पुर्स बैठे हैं चार छे घंटे बैठे बैठे सफर बीत जाएगा और एक सीट के उपर एक स्थरी बैठी है और दूसरी आगे बैठ जाए महराज फिर देखो अरी बहन कहां ते आ रही है कहां जा रही है अच्छा एक बात बताएँ 300 साल कहा है तो कितने बच्चे ऐसे बाते करें जेसे मानना मालूम कितनी प्रण रिष्टेदारी हो कोई दुंदली ने ऐसे ही किया पीट में कपड़ा बांद लिया गुपत रूप से घर में देहने लगी अब लेके फल का क्या करें का कि परिक्षा के लिए इस फल को एक गव को खिला दो वो फल एक गव को खिला दिया समय आने पर गव ने प्रशब हुआ एक बचडे को जन्म दिया कितना सुन्दर बचडा है मनुस्य के जैसा स्तरीर है और गव के जैसे कान है गव के जैसे कान जिसके हो उसी का नाम है गव करण रुंदली के बालक का जन्म हुआ धुंदली को दिया आत्म देव ब्राह्मन को मालूम पड़ा ओहो आज मेरी घर में बालक का जन्म हुआ है पंडिजी की खुशी का ठेकान नहीं रहा ब्राह्मन को बलाया स्वस्ति वाचन करवायो वस्तर का दान दिया अन का दान दिया स्वर्ण का दान दिया संतों का सम्मान किया भूकों को भोजन कराया प्यासे को पानी पिलवाया खुशी का ठेकाना नहीं है आज देखो हर पिता को खुशी हो है मेरा बच्चा मुझसे ज़्यादा पढलिक कर भिद्वान बने आत्मदेव ने सोचा कि मेरा नाम तो है आत्मदेव और अपने बच्चे का नाम में रखता हूँ परमात में देव धुंद्ली ने कहा कि वा जी वा नौ महीनि तो मैने पेट में रखो और नाम करवीको तुम चेले आए कहा कि इसका नाम कंसंस्कार तो में करूँगी ठीक है देवी तुम कर दो का कि मीर नाम है धुंदली और अपने बच्चे का नाम रखती हुँ मैं धुंदुकारी लेओ महाराज अब जैसी मैयां बैसोई छोरा धुंदुकारी पांच वर्स के हो गए जब पांच वर्स के हो गए अपनी गली महले में जा में एक सूरदास बाबा जा रहे थे तो बाबा से का कि बाबा तुम कहा जा रहे हूँ का कि बेटा मैं घर को जा रहे हूँ बाबा तो कुछ दीखे ना तुम मेरे हाथ पकड़ ले तेरे घर पे मैं छोड़ के आऊं तो दुन्दुकारी ने क्या कि बाबा का हाथ पकड़ा और कुए के पास ले गे और कुए में ऐसा धक्का दिया बाबा का गोविंदा आए नमो नमा आत्मदे प्राह्मन को मालूम पड़ा ओहो मेरे घर में कुपत्र ने जनम लिया है अब मैं इस घर में नहीं रहूँगा आत्मदे प्राह्मन ने अपने घर को छोड़ दिया तीर्था टन किया भगवान का भजन किया भगवान का भजन कर रहे थे कि गोकर्णो पंडितो ग्यानी धंदुकारी महाखला गोकर्ण एक पंडित हुए बिद्वान है संत का प्रशाद है दंदुकारी खल प्रवर्ति के हुए आत्मदे प्राह्मन ने अपने घर को छोड़ दिया गोकर्ण ने कहा कि पिता जी तुम चिंता क्यों करते हो कस्य माता पिता कश्य है कौन किसकी माता है कौन किसका पिता है कौन किसका भाई है कौन किसी का बंदू नहीं है अर्थकालिन संबंदा काकश्य परिवेदना देखो जब तक भुजाओं में सक्ती है न और जब तक धन है सब अपने है जब धन समाप्त हो जाता है भुजाओं की सक्ती समाप्त हो जाती तो कोई किसी का नहीं है पिता जी आओ प्रभु का चिंतन करें हैं, प्रभु का भजन करें हैं, गोकर्न और आत्म दे ब्रहमनती थटन में चल दिये स्री क्रिष्ने गोविंद हरे मुरारे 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 ए नाति नारा येने वाशुदेवा ए नाति नारा येने वाशुदेवा क्रिष्ने गोविंद हरे मुरारे स्री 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 क्रिष्ने गोविंद हरे मुरारे आत्म ले द्रहमन गव करण ठाकुड जी का चिंतन करने लगे अब घर में कौन कौन है दुंदली और धंदुकारी दोनो मैया और बेटा धंदुकारी ने अपनी मैया से का मैया लाओ कुछ धंदे दो मैया के पास जितना धंदाना मारा सब दे दिया सब बरबाद कर दिया मैया और दे ओ बेटा मेरे पास कुछ नहीं है तुम जूट बोलती हो देखो तुमारे कानों में है तुमारे हातों में है तुमारे उंगलियों में है मैया ने सब कुछ निकाल लिया दुन्दु कारी को दे दिया सब कुछ नश्ट कर लिया आदुन्दली बहुत उदास है ओहो आज मैंने अपने पती का कहना माना होता तो मुझे ये दिन देखने को नाए मिलते अब करूं तो करूं क्या दुन्दली नदी के किनारे चली गई अपने प्राणों की आहुती लगाने के लिए देखो हर इस्त्री को हर देवी को अपने पती का कहना मानना चाहिए एक दूसरे की सलहा से कारे करने चाहिए देखो भहिया जहां सुमती तहां संपती नाना और जहां कुमती तहां विपती निदाना जहां सुमती है एक दूसरे की सलहा से काम करते हैं न वो गरस्त जीवन बहुत आनन्द में होता है उस परिवार में आनन्द ही अलग होता है जहां कुमती तहां विपती निदाना और जो अलग-अलग विचार होते हैं अलग-अलग भावनाई होती है न वो गाड़ी कभी चल नहीं सकती है यदि मैंने अपने पती का कहना मानना होता तो मुझे दिन देखने को नहीं मिलते है एक समय की बात है एक पती और पत्नी थी प्रेम से कहेंगे हरी बोर आवाज नहीं आई एक बार और बोल दीजिए हरी बोर एक पत्ती और पत्नी पत्नी पत्ती का कभी कहना नहीं मानती थी पत्ती देव ने का कि देवी आज एकांसी को देने हम ब्रत कर लें आज पूणमासी को देने हम ब्रत कर लें का कि ना नमो भूक ना रहे हो जाए अब ठाकुर जी की ऐसी किरपा होई जो पत्ती देव थे ना उनके जो पत्ताजी थे उनका गोविंदा नमो नमा आप छोड़ के चले गए अब पत्ती देव ने सोचा मैं अपनी पत्ती ते कहूँगो कि इनको संसकार कर ले उतो करेगी ना है अब कहा करनो चाहिए पत्ती देव ने कहा कि देखो देवी जो तुमारे ससुर्जी थे न वो हमें छोड़ के चले गए हम उनको संसकार ना करेंगे पत्ती ने कहा कि वाजी वा मेरे एक ही तो ससुर्जी थे मैं तो धूम धाम से बड़े भाव से उनको संसकार करूँगी पत्ती देव ने कहा कि देवी मैं भी तो यही चाहूँ संसकार किया देखो देवी तुम्हारे ससुर जी को हम गंगाजी लेके ना जाएंगे वाजिवा मैं तो गंगाजी लेके जाओंगी ठीक है देवी तुम गंगाजी ले जाना लेकि देखो रस्ते में जाएंगे ना तो रस्ते में खाने पीने के लिए कुछ मत बनाना वाजीवा मैं को भोगी मरूंगी भोजन बना के ले गई हरी द्वार पहुँच गए हरी के पौडी पे अस्तिया प्रवावित करी देखो देवी गंगाजी में पानी बहुत है तुम किनारे बैठके इश्नान कर लेओ डूबकी मत लगाना वाजीवा मैं इतने दूर ते चल के आई हूँ मैं को किनारे बैठके नाओंगी मैं तो डुबकी लगा के नाओंगी अब देवी ने क्या कि हमारा हर की पौडी पे पहुची और भाट पर एशी छलांग लगाई गंगाजी हमारा अब तो उपर नीचे उपर नीचे गंगा मैया ने गोधी में ले लिया और बहके बहुत दूर चलेगी पती देव ने का कि जह हो गंगा मैया आज आप ने गोधी में ले लिया इसलिए एक दूसरे की सल्हा करनी चाहिए कहना मारना चाहिए दुंदुली ने प्राणों की आहुती लगा दे घर में धंदुकारी है पाँच पाँच वैश्याओं को घर में लिया आए जब पाँच वैश्याओं को घर में लिया आए खाने को अन पहने को वस्तर चाहिए कहां से ले के आए चोरी करके ले के आए वैश्याव ने सोचा रे राम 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 आज ये राजा के धन को चुरा के लेके आए है राजा को मालूम पड़ाना तो राजा इनको बंदी बना के रखेगा हमको ये बंदी बन के रहना पड़ेगा अब क्या करना चाहिए पाँचो वैश्याव ने क्या किया रात्री के बारे वज़े धंदु कारी जब धन को चुरा के ले की आए उनको गोजे ने कराया उनके गले में एक रस्ची डाल दी गलफास डाल दिया उनकी प्राणों की आहूती निकल गई इसे कहते हैं अकाल मृत्यू देखो भीया जिसकी अकाल मृत्यू हो है न वो प्रेत योनी में जायो करे है छत से गिर के मर जाना समय से चले जाना प्रेत योनी में जाते हैं और देखो भीया ये प्रेत का जो मुह होता है न वो एक बहुत छोटा होता है सुई के छिदर के बराबर सुई का चिद्र कितना होता है उतना ही प्रेद का मूँ होता है गोकर्ण को मालूम पड़ा कि ओहो आज मेरे भाई की मिर्ट्टू हो गई है अपने भाई के लिए पिंडदान किया श्राद किया, तरपन किया बहुत दिन के बाद अपने जब कुटिया में आए रात्री में सो रहे हैं कभी भैसे का रूप दिखाई देता है कभी कुट्टे का रूप दिखाई देता है कभी गधे का रूप दिखाई देता है जो भाई ये तुम कौन हो तो गोकर ने क्या कि एक मुंदल को ठाया हाथ में जल लिया गात्री मंत्र का उच्चारन कि ये मंत्रू का उच्चारन करके जैसे छीटा मारा तो उसी समय दुन्दुकारी के मुक्ष एक आवाज आई अहम ब्राता तदु योशिमी दुन्दुकारी ती नामता भाईया मैं तुम्हारों भाई हूँ दुन्दुकारी मैंने ब्राह्मन कुल में जनम लेने के बाद भी अपने बिरम्नत्य को निष्ट कर दिया भाईया मेरा उपाय करो उद्धार करो गोकर ने का कि भाईया मैंने आपके लिए पिंडदान किया स्राद किया तरपन किया तुम एक क्या कितने भी पिंडदान कर ले उस्राद कर लो लेकि मेरा उद्धार नहीं हो सकता है क्योंकि मैंने ब्राह्मन कुल में जनम लेने के बाद भी बहुत बड़े पाप किये है गोकर ने एक हरा बास गाड दिया उसमें साथ गाड है दुन्दुकारी को आसन दिया स्रीमद भागवत कथा को सुनाया एक दिन में एक गरंती फट गई दूसरी सातों दिन में सातों गरंतिया फट गई ठाकुर जी का भिमान आया और दुन्दुकारी को भिमान में बैठाया और पिष्णु धाम को लेकर चली गए बोलो कृष्णि का नहीं या लाले जे हूँ ने भी सुनी है लेकि धुन्दुकारी को तो बिमान आया है लेकि हमको बिमान क्यों नहीं आया है का कि देखो भीया आपने भगवान की कथा सुनी है लेकि चिंतन और मन नहीं किया है ठाकुर जी की जो कथा सुनते हैं उसको चिंतन करना चाहिए मन करना चाहिए बहुस्टी माता बेहनों से पूछा जाता है कि आपने कथा सुनी कथा कैसी लगी आपको का कि कथा तो पंडिजी अच्छी करे अच्छ एक बात वताओ आज आपने कथा में क्या सुना का कि ये हमें नामालूम हमने कहा सुनो कथा सुनी तीन घंटे अब पल्ला जाड़के माताएं बेने भाई सब चले है देखो स्रोता भी एक प्रकार के नहीं तीन प्रकार के होते हैं प्रेम से कहेंगे हरी बोल आवाज नहीं आई एक पर और बोल दीजिए जै हो एक समय की बात एक सिर्ड जी अब एक सिर्ड जी एक मूर्ती वाले के पास गए भाईया मुझे एक हनमान जी की मूर्ती दे देओ तो मूर्ती वाले ने का कि देखो हनमान जी की मूर्ती है ये जो है न एक हजार रुपे की है ये हनमान जी की मूर्ती जो है न दस हजार रुपे की है और ये हनमान जी की मूर्ती एक लाख रुपे की है तो सेड़ जी ने का कि भई ये तुम क्या कह रहे हो अरे ये मूर्ती भी दो फुट की ये भी दो फुट की ये हजार रुपे की ये दसजार रुपे की एक लाख रुपे की लेका कीमत में अंतर क्यों मूर्ति वाले ने एक धागा लिया मूर्ति के कान में धागा डाला और दूसरे कान से धागा निकल गया का कि इसकी कीमत एक हजार रुपे है क्यों? क्योंकि पंडी जी जब मंत्रों का उच्चारण करेंगे ये पत्थर की पत्थर ही रहेगे दूसरी मूर्ति के कान में धागा डाला दो चार छे घंटे के बाद दूसरी कान से धागा निकल गया का कि ये मूर्ति कुछ दिन के लिए तो ठाकुर जी का भिग्रे बनेगी लिएको उसके बाद में पत्थर की पत्थर ही रहेगे जब तीसरी मूर्तिक के कान में धागा डाला मारा धागा समाप तो हो गया लेकि दूसरी कान से धागा नहीं निकला कांकि ये पत्थर है जब ब्रामन इस मूर्तिक अंदर प्राणों को डालेंगे तो सांख्षत भगवान का सरूब कहलाएगी इसकी कीमत एक लाख रुपे है उसी प्रकास रोता होते हैं देखों भारा बहुत से माता है बहने ऐसी होती है कथा सुनी का कि पता नहीं है और बहुत सी माता है ऐसी तो कहा कि तो कल तो पंडी जी ने कथा में ये सुना है और परसों क्या सुना है ये पता नहीं है की कथा को स्रवन करना चाहिए चंतन करना चाहिए मनने करना चाहिए अपने कथा सुनाई सवी स्रोतावने बड़े भाव के साथ कथा सुनी और ठागुरी जी ही मांगा बोलो कश्मिक नहीं आला लेकी कि इसलिए बोलो कृष्मिक नहीं आला लेकी जैकारे में घाटा नहीं होना चाहिए एक पर बड़ी भाव के साथ में जैकर लाएंगे बोलो कृष्मिक नहीं आला लेकी कि मेरे सर दे रख दो काना मेरे सर दे रख दो काना अपने ये दोनो हाथ कि देना हो तो दीजिए जनम जनम खासा मेरे सर दे रख दो काना मेरे सर दे रख दो काना अपने ये दोनो हाथ कि देना हो तो दीजिए जनम जनम कासा कि देना हो तो दीजिए जनम जनम कासा कि भी आंच दो कासा जनम जन भीजिए जनम कि दो दो कि दो कि दो कि दो करेंची जनम कि देना हो तो कि दो ह jóvenes श्री रादे देने वाले शाम द्रहू से धन और दौलत क्या माँए शाम प्रभू से माँए तो फर नाम और एज़त क्या माँए मिर जीवन में अब कर दे तू किरपां की पर साथ बुरुश्यान प्यारे की तो भालेंगे दोनों हाँ कि देना हो तो देजे जन जन पासा देना हो तो देजे जन जन पासा झुलाओ तो देजाए तो तो दो कि दो दो देजे शाम तेरे चरणों की धूली धन दौलत से नहीं है शाम तेरे चरणों की धूली धन दौलत से महगी है एक नजर गिरपा की काना नामिचत से महगी है मिर दिल की यही तबना मिर दिल की यही तबना सेवा कर दिन और रा कि देना हो तो दीजिये जनम जनम ठासा खेना हो तो दीजिये जनम जनम ठासा खेना हो तो दीजिये जनम जनम ठासा खेना हो तो दीजिये जनम ठासा खेना हो तो दीजिये जनम ठासा बड़ा उपकारी किया किसी जनम ने सेवा दे कर बहुत बड़ा उपकारी किया